राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में start withaditya में। आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के क्वेश्चन लेके आया हूँ दोस्तों। आज हम भारत रत्न की बात करेंगे कि ये पुरस्कार किस किस को मिला है और ये पुरस्कार क्यों दिया जाता है, और स्क्रीन पे आप क्वेश्चन देख ही रहे होंगे। इस क्वेश्चन को देखने से पहले एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहूँगा, उसका आंसर आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि उत्तर प्रदेश में हाल ही में किस राजनीतिक दल की सरकार चल रही है। A Samajwadi party SP, B BSP Bahujan Samajwadi party, option C BJP Bharatiya Janata party, option D INC Indian National Congress. उत्तर दोस्तों मुझे कमेंट में बताइएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप इन क्वेश्चनों से कुछ लाभ उठा सकें। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। किस व्यक्ति को भारतीय न होने पर भी भारत रत्न से सम्मानित किया गया? Kwame Nkrumah, Mother Teresa, doctor Sukarno, Nelson Mandela. तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है हमारा नेल्सन मंडेला। ऑप्शन डी एकदम सही उत्तर है दोस्तों। नेल्सन मंडेला जी को भारत रत्न का अवार्ड दिया गया था। दोस्तों नेल्सन मंडेला जी 18 जुलाई 1918 को पैदा हुए थे, 18 जुलाई 1918। और दोस्तों इनकी जो डेथ हुई थी वो हुई थी 5 दिसंबर 2013। ये साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट रहे थे दोस्तों। 1990 में इन्हें भारत रत्न का अवार्ड मिला था जब ये जेल से बाहर आए थे साउथ अफ्रीका में, तो ये प्रेसिडेंट बने और सारे देशों का ध्यान इन पर गया और ये पहले ऐसे प्रेसिडेंट थे जो कि ब्लैक प्रेसिडेंट बने। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की ओर। कला के क्षेत्र में प्रसिद्ध कितने व्यक्तियों को अब तक भारत रत्न प्रदान किया गया है? 3, बी 4, सी 7, डी 6। तो दोस्तों कला के क्षेत्र में अब तक 7 लोगों को भारत रत्न प्राप्त किया गया है, 7 रत्न भारत रत्न दिया गया है 7 लोगों को। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की ओर। वह भारत रत्न पुरस्कार विजेता कौन है जिसने पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैं-, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को लाल किले में आयोजित ऐतिहासिक समारोह में प्रदर्शन किया था? A Aruna Asaf Ali, B M S Subbulakshmi, C Gopinath, D Lata Mangeshkar. तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो किसने किया था? लाल किले पर लता मंगेशकर जी ने परफॉर्म किया था, तो सही उत्तर है लता मंगेशकर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की ओर। भारत रत्न का सम्मान पाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? A Sachin Tendulkar, B C V Raman, D Chakravarti Rajagopalachari, D Sarvepalli Radhakrishnan. तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो option B C V Raman. Bharat Ratna का सम्मान पाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? सी वी रमन जी थे। दोस्तों C V Raman ji Indian physician थे, भौतिक, बहुत भौतिकवादी थे ये। इन्होंने इन्होंने जिस पर रिसर्च की थी वो थी, इन्होंने डिस्कवर किया था लाइट स्कैटरिंग जो टॉपिक था। जो स्पेक्ट्रोग्राफ जो हम आज यूज़ करते हैं वो इन्हीं की खोज है दोस्तों। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। वह प्र, प्रथम व्यक्ति जिन्हें भारत का राष्ट्रपति बनने से पहले ही भारत रत्न का अवार्ड मिला था। A doctor C V Raman, B Bhagwan Das, C doctor S Radhakrishnan, D Chakravarti Rajagopalachari. तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो क्या है? इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है doctor S Radhakrishnan. Option C एकदम सही उत्तर है दोस्तों, डॉक्टर एस राधाकृष्णन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। भारत के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को प्रतिष्ठित भारत रत्न का सम्मान किस वर्ष मिला था? ए 1977 में, बी 1975 में, सी उन्नीस सौ सत्तानवे में, डी उन्नीस सौ पचानवे में। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी उन्नीस सौ सत्तानवे में। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को कब अवार्ड मिला था भारत रत्न? उन्नीस सौ सत्तानवे में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात की ओर। किसको भारत रत्न और निशान पाकिस्तान दोनों अवार्ड मिले थे? A Morarji Desai, B Gopichand Narang, C Neerja और डी इनमें से कोई नहीं। तो जो सही उत्तर है दोस्तों वो है ऑप्शन ए मोरारजी देसाई। दोस्तों वीडियो को एंड तक देखें, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं है, मैं इसीलिए क्वेश्चन जल्दी से जल्दी कराता हूं ताकि आपका कम से कम समय लगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। भारत रत्न पाने वाला पहला संगीतकार कौन था? A Rajagopalachari, B M S Subbulakshmi, C Lata Mangeshkar, D Usha Mangeshkar. तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है option B M S Subbulakshmi. M S Subbulakshmi ji को भारत रत्न पाने वाला पहला संगीतकार कहा जाता है क्योंकि उन्हीं को ये अवार्ड मिला है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। नाइन है, किस मुख्यमंत्री को उच्चतम असैनिक पुरस्कार भारत रत्न मिला है? तमिलनाडु के के ओ पन्नीरसेल्वम, तमिलनाडु के एम करुणानिधि, तमिलनाडु के स्वर्गीय जयललिता, तमिलनाडु के स्वर्गीय एम जी रामचंद्रन। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है तमिलनाडु के स्वर्गीय M G Ramachandran. Option D एकदम सही उत्तर है दोस्तों। ये हमारे चैनल का लोगो है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। startwithaditya.
चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। मरणोपरांत भारत रत्न की उपाधि पाने वाला पहला व्यक्ति कौन था? A Atal Bihari Vajpayee, B C V Raman, C doctor Bhimrao Ambedkar, D Lal Bahadur Shastri. तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी लाल बहादुर शास्त्री। मरणोपरांत दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री जी को अवार्ड मिला था। लाल बहादुर शास्त्री जी 2 अक्टूबर 1904 को मुगलसराय में पैदा हुए थे दोस्तों, और इनकी मृत्यु जो हुई थी वो थी ग्यारह जनवरी, जो कि ये उज्बेकिस्तान में हुए थे। इनकी मृत्यु दोस्तों सबको याद होनी चाहिए क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है। ये आ, बड़ी अजीब जगह हुई थी, उज्बेकिस्तान में हुई थी। ये पाकिस्तान के साथ एक समझौता तय करने गए थे, वहाँ इनकी मृत्यु हो गई थी। 1964 से 1966 तक दोस्तों ये हमारे देश के पीएम बने। ये हमारे देश के दूसरे पीएम थे 1966 तक, इसलिए दोस्तों क्योंकि उसके बाद इनकी मृत्यु हो गई थी। उससे पहले दोस्तों ये हमारे देश के होम मिनिस्टर भी थे, जो कि 1961 से उन्नीस तक ये हमारे होम मिनिस्टर रहे थे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की ओर दोस्तों। प्रथम भारत रत्न किसको मिला? Doctor C V Raman, doctor Sarvepalli Radhakrishnan, doctor Bhagwan Das, doctor Jawaharlal Nehru. तो दोस्तों इसका जो सही है वो है option A doctor C V Raman. अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर दोस्तों। भारत रत्न का सम्मान पाने वाला खेल क्षेत्र का प्रथम व्यक्ति कौन है? अनिल कुंबले, महेंद्र सिंह धोनी, विश्वनाथ आनंद, डी सचिन तेंदुलकर। तो दोस्तों आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हो कौन हो सकता है। इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन डी सचिन तेंदुलकर। खेल जगत में भारत रत्न का सम्मान पाने वाला प्रथम व्यक्ति हैं सचिन तेंदुलकर। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। किसके शासन के दौरान डॉक्टर बी आर अंबेडकर को भारत रत्न की उपाधि प्रदान की गई? Option A Janata Dal JD, option B Samta Sainik Dal, option C Congress के दौरान, ऑप्शन डी बीजेपी के दौरान। दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए जनता दल। जनता दल के समय के दौरान डॉक्टर बी आर अंबेडकर को भारत रत्न की उपाधि प्रदान की गई थी। दोस्तों जनता दल का जो गठन हुआ था वो बीपी सिंह की अध्यक्षता में हुआ था 11 अक्टूबर 1988 को दोस्तों जनता दल का गठन हुआ था। जनता दल में जो पार्टियां थीं दोस्तों वो थी जनता पार्टी और Lokdal party, Indian National Congress और जन मोर्चा। इन पार्टियों ने मिलकर दोस्तों जनता दल का गठन किया था और बी आर अंबेडकर को तब भारत रत्न का पुरस्कार मिला था। क्वेश्चन नंबर चौदह है दोस्तों, नोबेल पुरस्कार जीतने वाला पहला भारतीय अर्थशास्त्री कौन था? रविन्द्रनाथ टैगोर, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, C Chandrasekhar Venkata Raman, D Amartya Sen. दोस्तों, इसका आंसर मैंने आपको मेरी पिछली वीडियो में भी बताई थी, जो कि नोबेल पुरस्कार वाली वीडियो, आप जाके देख सकते हैं। और इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मेरे जितने भी करंट की वीडियो उनके लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। इसका जो सही उत्तर है वो है अमर्त्य सेन, ऑप्शन डी एकदम सही उत्तर है दोस्तों। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। भारत रत्न पाने वाले प्रथम गैर भारतीय कौन थे? Mother Teresa, R K Venkataraman, Nelson Mandela, Khan Abdul Ghaffar Khan. बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। अगर ये क्वेश्चन आपके सामने आएगा तो मुझे पता है आप इसको नेल्सन मंडेला करेंगे, लेकिन इसका जो सही उत्तर है वह खान अब्दुल गफ्फार खान। ये थे पहले व्यक्ति। वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा दें ताकि आप नई वीडियो जो भी आए उसका नोटिफिकेशन पा सकें, और वीडियो को लाइक कर दें। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लग रही होंगी। अगर आपको और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए या आपको कोई कंटेंट जो आपको नहीं समझ आ रहा हो तो कोई भी दिक्कत तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं आपके लिए वो कर दूंगा। उम्मीद है कि ऐसे ही आप मेरे साथ बने रहेंगे और जो आप मेरा सपोर्ट जिस तरह से कर रहे हैं ऐसे ही करते रहेंगे ताकि मैं आपके लिए और नई नई वीडियो ला सकूँ। मिलते हैं अब अगले वीडियो में। धन्यवाद।